कहां रहते बेटा मैं कुछरत कच में रहता हूँ क्या परेशान है आपको कलर ब्लाइड के पॉब्लम है कैसे मालूम पड़ा कलर ब्लाइडनेस तुम आर्मी के बर्टी देखने के लिए गाया था फिजिकल तो मैंने निकाल दिया लेकिन जब मेडिकल का टाइम आया तब कलर कलर ब्लाइड के पॉब्लम एक निकल आई किनी बार बाहर का रहा है मुझे तीन बार बार किया और छे बार मैंने मेडिकल कर रहा है तो अन्फिट है बड़ी बड़ी ऑस्पिटल में भी गया था इलाज करानी के लिए लेकिन कहीं पर वो डॉक्टर साह बोले कि यह लाइल दुनिया में इसका कोई इलाज ना इलाज बिमारिया यह हो गई इसको कलर वीजन तो कलर वीजन होने से क्या परेशानी है नोक्री नहीं मिल रही आर्मिन में तो कलर ब्लाइडनेस का अपने इलाज कराने का नहीं पूछा किसी से बज में क्यों हाँ अगुचांज यह यह इलाज को इक टेव नहीं दोई तो बिटा यह दक्टर रिशब जेन का पता कैसे बढ़ा तुमको मैंने इंटरनेट पर सर्च किया ताप पूरे वर्ल्ड में आपी का नाम आया कि अके लिए यह कर सकते हैं कलर ब्लाइन की बिमारी का आपने वीडियो वगेरा देखे उससे और या सीव मैं ठीक हो सकता हूं अब विश्वास है ठीक हो जाएगे अनडरेट परसें साइट बता देना जो दी नहीं दिखे को थो बोलते जाओ नहीं दिख रहा है यह 2 शिव नहीं दिख रही ना थी दिखे छे ना तो धूर चैना तो जूनेट जी आज आपको वार्ण इस से ज्यादा जो भी अक्षर दिखेंगे जो भी प्लेट्स बड़ेगी आप मानेंगे काई से बड़ी वो सर डॉक्टर उसर जैंस के बज़े से बड़ी तो बेश्टा बलग आज से आप निलाज शुरू करते हैं देखनें कितना क्या फरक पड़ता है तो शिक्स वंटी सि तो आपको कैसा लग रहा है मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं दो जब आया था तक दो भी प्लेट दिखने लगा हूं और कि दवाईयां भी ती है मुझे पूरा विश्वास है कि मैं पंदर दिन में यह और भी बढ़ा सकता हूं और ज्यादा रोश्नी आपकी और आपको आज लगा आपके बेटे को रोशनी बढ़ रही है उसकी कलर प्लेट बढ़ गई है हाँ लगी ऐगा है क्या देखा आपने तो फर्ग जीतो प्लेत बावत बेट अश्रा बढ़ रही है तो आपके बच्छा बिलकुल थीक हो जाएगा तो इसका मतलब है बनेग गय़्र इशबज जेन कि कलरागल कि लाज करते हैं और लियाज को पैदा हो रहा है तो पैदा हुआ है तो दूसरे बच्चे भी आएंगे तो ठीक होएंगे क्या हां थाही रहा हो सकते हैं ठीक है नमस्कार देश के दिल मध्धतिंश के मध्ध में बसा यह जिन नगर है जिन के मध्ध में गोपाल मंदेश छत्री जोग के पास अस्पिटिल है शहर के प्रमुख मार्केट पटमी बजार में जिन में द्रोग चिते साल रहा है